नमस्कार दोस्तों, राम राम, जय श्री कृष्णा। तो बात कर आज आपा alphabet की। Alphabet क्या हुआ है? तो alphabet हुआ है वर्णमाला, समझा क्या हुआ है वर्णमाला। तो वर्णमाला नाम हुआ क्यों बन्यो, किया बन्यो? तो वर्ण है वो है अक्षर एक और माला जो पूरी ABCD हुआ है ए से लेके जेड तक की बा के अलावा वर्णमाला, ठीक है, या अक्षरों का समूह के ध्यान अपन। और इंगा जे इंगा जो प्रकार है बे कितना है और english में आपा अन किया लिख सका। तो ए दो प्रकार की हुआ है, घिसी घिसी, एक हुआ है बड़ी ABCD और दूसरी हुआ है छोटी ABCD। तो बात करा बड़ी ABCD बिन english में क्या है, तो मित्रों बी ABCD ने कैपिटल लेटर्स के हुआ है और जो छोटी ABCD होती है या छोटी ABCD होवे बिन स्मॉल लेटर के दिया english में। और बात करा कि english में ले, जो लेटर हुआ है बे कितना हुआ है, बे 26 हुआ है, ठीक है। और आगे बात करस्या अमु भी दो प्रकार हुआ है, मतलब जो एक हुआ है स्वर और दूसरा हुआ है व्यंजन, ठीक है। व्यंजन कितना हुआ है और स्वर हुआ है बे कितना हुआ है, ठीक है। अब देखा क्या अपनी जकी मोटड़ी ABCD हुआ है बा किया लिखी जाए, तो बिन आपा एक एक अक्षर है नी बिन ध्यान देख कि वो किया किया घुमावदार तरीकों लिखी जाएगो, ठीक है। तो आइए बोर्ड की तरफ और देखते हैं। हमारा जो पहला alphabet वर्णमाला का पहला भाग है कैपिटल लेटर्स, वो देखा। तो देखिए ए, ए लिखा जाता है इस प्रकार से, ए, बी इस प्रकार से लिखा जाता है, सी हमारा इस प्रकार से लिखा जाता है, ठीक है, और डी इस प्रकार से, E, F, G, H, I, J, K।
L M N O P Q R S T U V W X Y और जेड। तो ये अपना कैपिटल लेटर्स हो गया जका इया लिखी जाए। और अब बात करस्या स्मॉल लेटर्स की। बात है कि एक इया लिखी जाएगा तो अंगो जो उच्चारण है वो तो सागी रहेगो, ठीक है, और अंगो लिखने का तरीको है वो चेंज हो जाएगो, सारो ही चेंज हो जाएगो, थोड़ा सो को नहीं सारो ही चेंज हो जाएगो। देखो किया कि जो ए है मोटड़ी एबीसीडी में तो इया लिखी जाए और छोटकी में कुछ इया लिखी जाए या कुछ इस प्रकार से लिखा जाता है। तो ओ हो गयो आपनो A B C D E और F G H I J K L M N O P Q R S T जो सारो आ जाए ई तरह लिखी जाएगो। और आपा बात कर ए सी ई और M N O R S U V W X और जेड की क्या ए हुआ बे लाइन में किसी जगह पर लिखी जाए और B D F H K L और टी आंगी बात कर कि ए लाइन में कितनी दूर में आवे और बाकी घिसा रह गया एक रह जी जे और वाई पी क्यू ए है ए किसी जगह लिखी जाएगा। तो आपा देखा बोर्ड पर कुछ इस प्रकार से लिख गए। तो ए है आपनो लाइन में यहाँ को लिखी जाए, ठीक है, वो लिखी जाएगो। आ होगी अपनी पूरी लाइन, इंग बीचों बीच इया लाइन खींच दिया तो इंग आध बिचाले इया ए लिखी जाएगो। और के रह गयो सी हो गयो, ई हो गयो, M N O R S U V W X और जेड ए है बे लाइन के मां आधी दूर में लिखी थी इया, क्योंकि लास्ट लिखे जेड इया ए छोटिया छोटिया अक्षर ये लिखी जाएगा। और अब बात कर जगह बी डी एफ ए है नी, ए लाइन में क्या लिखी जाएगा, तो आ लाइन है अपनी, तो ए लाइन में ये लिखी जाएगा, इया छोड़ गई कज कोई पेट है नहीं वो ई निचली लाइन में आसी और ओ की है अब मनी ध्यान को नहीं किया ओ आधो ऊपर आसी, ठीक है, ये सारा यहीं आवेगा। और अपा बात कर जी जे की पी क्यू ए किया लिखी थी, तो ए लिखी थी अपना पी मान दिया अठे पी क्यू बिया लाइन इतनी हुआ है, मैं तो बात ही नहीं मान दी, चार हुआ है, ठीक है। P Q G J A हुआ है, ये लाइन के बीच से लेकर नीचे नीचे लाइन में हुआ है। और अब बात कर का ये तो आप सीख ली, का सीखने के बाद में अपन गिन जने कितनी आवेगी, ये आवेगी छब्बीस। मैंने बिया पहला पढ़ाना था ने, पर बाद में बताने लग रहा हूँ कितना छब्बीस है, छब्बीस है, ठीक है। और अब अंग्रेजी में नहीं ये जो आ वर्णमाला है अपनी, इन्हीं दो प्रकार में बांटी है, किसे किसे प्रकार में बा मैं थाने बताई, स्वर और व्यंजन में। तो आप बात कर स्वर ने इंग्लिश में के है और व्यंजन है पिन इंग्लिश में के है। तो आओ देखा, तो स्वर है अपनो ओ, इनके वहां इंग्लिश में वोवल्स, ठीक है, और व्यंजन है इन इंग्लिश में क्या मांगा कॉन्सोनेंट्स, ठीक है। तो अब बात कर जका स्वर है बे इंग्लिश में कितना है, तो बे है, इन्हें ध्यान कौन देना पहला, बे है अपना पांच, अठ ध्यान देना कितना है, पांच है। और कॉन्सोनेंट या व्यंजन बे अपना कितना है, इन्हें ध्यान ना दियो, अठ ध्यान दियो, बे अपना इक्कीस है, ठीक है। तो अब देख आपा क्या इंग्लिश में जका स्वर पांच है बे घिस्सा घिस्सा है, आजो बे है ओ देखो ए हो गयो, जको आपनो छोटी एबीसीडी को पहलो अक्षर है ए ओ ई आई ओ यू, ए है जका स्वर है, पांच स्वर है। और इक्कीस व्यंजन या कॉन्सोनेंट है बे घिस्सा है, बे आज जो देखा आपा कठे सी रह गया एरिया जका ए स्वर है पांच, अन छोड़ के इक्कीस बच्चड़ा जका सारा अक्षर है नी बे कॉन्सोनेंट है। जिया के देख लिया B C D F G H J K L M N P Q R S T V W X Y और जेड, ये अपना इंग्लिश का कॉन्सोनेंट हो गया। तो आज आपा क्या सीखो, क्या सीखो आपा alphabet. तो alphabet है उसमें जो लेटर्स होते हैं नहीं, जका लेटर हुए बे कितना हुए? छब्बीस हुए, बे सीखा आपा। और बे देखा का कितना प्रकार लिखे जावे। पहला हुआ है कैपिटल लेटर्स, जका ना आप बड़ी एबीसीडी कवा बाकियां लिखी जाए बा सीखी। और दूसरी है स्मॉल लेटर या छोटी एबीसीडी, तो बाकियां लिखी जाए बा सीखी। और इंग में आपा जका छब्बीस अक्षर सीखा छोटी एबीसीडी और बड़ी एबीसीडी में जका अक्षर आपा सीखा बांग भी दो प्रकार है। किसा किसा संट के निकले बे आवे, एक हुआ वोवल और एक हुआ कॉन्सोनेंट, ठीक है, दो हो गया। और बे आपा सीखा जो का वोवल हुआ बे अपना पांच हुआ और कॉन्सोनेंट हुआ बे अपना इक्कीस हुआ, ठीक है। तो इतो ही हुआ अपनो आज को टॉपिक। धन्यवाद।